दोस्तों ये है Unienzyme Liquid. आज के Video में हम जानेंगे यूनी एंजाइम लिक्विड के बारे में पूरी जानकारी, जैसे यूनी एंजाइम में इंग्रेडिएंट क्या है, यूनी एंजाइम का इंग्रेडिएंट कैसे काम करता है, यूनी एंजाइम हमारे लिए कितना फ़ायदेमंद है और यूनी एंजाइम लेने पर, पीने पर हमें इसका क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। तो पूरी जानकारी के लिए Video को पूरा ज़रूर देखिए। दोस्तों Video शुरू करने से पहले हमेशा की तरह मैं आपको बता दूं कि मैं ऐसी कोई भी दवा आपको सजेस्ट नहीं कर रहा हूं। मेरा मकसद, मेरा उद्देश्य आपको सिर्फ जानकारी देने का है। कोई भी दवा इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेना बहुत ज़रूरी है। So hi guys, welcome back to my channel. This is Aamir and you watching Healthcare And Medicines. दोस्तों Unienzyme Liquid के बारे में जानने के लिए आइए सबसे पहले जानते हैं यूनी एंजाइम में मौजूद इंग्रेडिएंट के बारे में। दोस्तों Unienzyme Liquid में दो तरह के इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल किया गया है। पहला है डायस्टेज और दूसरा है पेप्सिन। आइए सबसे पहले जानते हैं क्या है डायस्टेज। दोस्तों डायस्टेज जो Fungal Diastase के रूप में इसमें मौजूद है, जो एक एंजाइम है। Fungal Diastase का काम होता है कार्ब्स को, कार्बोहाइड्रेट को अच्छे से पचाना। ये कार्बोहाइड्रेट जिसमें ग्लूकोज और माल्टोज होता है उसे अलग-अलग टुकड़ों में तोड़ने का काम करता है। कार्ब्स हमारे शरीर में स्टार्च के रूप में मौजूद होता है और यही स्टार्च को तोड़ने के लिए एंजाइम की ज़रूरत पड़ती है, मतलब पचाने के लिए एंजाइम की ज़रूरत पड़ती है और Fungal Diastase का यही काम होता है। डायस्टेज हमारे शरीर में मौजूद जो हम खाना खाते हैं, जो हम कार्बोहाइड्रेट लेते हैं खाने के रूप में, उसी कार्ब्स को, कार्बोहाइड्रेट को एंजाइम डाइजेस्ट करता है, तभी हमारे शरीर में एनर्जी मिलती है, हमें ताकत मिलती है। दोस्तों अगर हमें या हमारे शरीर में डायस्टेज कम रहेगा, Fungal Diastase कम रहेगा, तो हमें कई तरह की पेट की समस्या भी हो सकती है, जैसे खट्टी डकार आना, पेट में गैस होना, बदहज़मी रहना, भूख ना लगना जैसी समस्या हो सकती है। क्योंकि हमारे शरीर में अगर डायस्टेज कम रहेगा तो कार्बोहाइड्रेट अच्छे से नहीं पचेगा और फिर यही कार्बोहाइड्रेट सड़ने लगेगा, हमारे पेट में ये ख़राब होने लगेगा, जिसकी वजह से हमें एनर्जी की कमी हो सकती है, हमारा खाना सही से नहीं पचेगा। तो ऐसी समस्याओं में आपको डायस्टेज की कमी पूरी करने के लिए डॉक्टर यूनी एंजाइम जैसी सिरप सजेस्ट करते हैं, जिसमें कार्ब्स को पचाने के लिए डायस्टेज मौजूद होता है। दोस्तों आइए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं Unienzyme Liquid में मौजूद दूसरा इंग्रेडिएंट पेप्सिन के बारे में। दोस्तों जिस तरह डायस्टेज कार्बोहाइड्रेट को तोड़कर अच्छी तरह पचाने में मदद करता है, उसी तरह पेप्सिन भी प्रोटीन को ब्रेक डाउन करके हमारे शरीर को ताकत देने में मदद करता है।
पेप्सिन भी एक तरह का एंजाइम है जो प्रोटीन को ब्रेकडाउन करता है, प्रोटीन को अच्छे से तोड़ता है, उसे छोटे-छोटे अमीनो एसिड में बदलता है, जिसकी वजह से ये पेट के कोशिकाओं में जाकर काम करता है और इस कोशिका को चीफ सेल्स कहा जाता है। हमारे शरीर में पेप्सिन सबसे खास या मुख्य एंजाइम माना जाता है जो प्रोटीन को आसानी से पचाता है, ब्रेकडाउन करता है और हमारे शरीर में प्रोटीन को एब्जॉर्ब करने में मदद करता है, जिसकी वजह से हमें प्रोटीन का पूरा फ़ायदा मिलता है, हमें ताकत मिलती है, एनर्जी मिलती है। और अगर प्रोटीन हमारे शरीर में पचेगा तो प्रोटीन पचने की वजह से प्रोटीन के जितने सारे फ़ायदे हैं वो हमें मिलेगा और हम फिट रहेंगे। दोस्तों अब आइए बात करते हैं Unienzyme Liquid किस कंडीशन में लिया जाता है। दोस्तों जिन्हें बदहज़मी की शिकायत रहती है, खाना सही से नहीं पचता है, पेट में हमेशा दर्द रहता है या पेट जिनका फूला फूला सा रहता है या पेट में हमेशा सूजन जैसी समस्या महसूस होती है, पेट में दर्द होता है या पेट में दबाव जैसा महसूस होता है, ऐसी समस्याओं में Unienzyme Liquid लिया जा सकता है। दोस्तों Unienzyme Liquid हिचकी बार-बार आने पर या खट्टी डकार आने पर या पेट में जलन होना, लहर होना या एसिडिटी होने जैसी समस्याओं में भी लिया जा सकता है। दोस्तों Unienzyme Liquid तभी लें जब आपको डॉक्टर लेने की सलाह दे, क्योंकि हमारे शरीर में खुद ही एंजाइम बनता है, हमारा शरीर खुद ही एंजाइम बनाता है और एंजाइम जब हम खाना खाते हैं तो एंजाइम बनना हमारे मुंह से ही शुरू हो जाता है। हम जितनी ज़्यादा खाना चबा कर खाते हैं उतना ज़्यादा लार बनता है और यही लार एंजाइम बनाने का काम करता है। इसलिए हमें अपने से कोई भी दवा नहीं लेनी चाहिए। अगर हम बाहर से कोई एंजाइम लेते हैं, कोई आर्टिफिशियल एंजाइम लेते हैं, तो हो सकता है कि कुदरती एंजाइम जो हमारा शरीर बना रहा है उसकी कमी हो जाए और आपको दवा की आदत पड़ जाए। इसलिए आपको अपने से बिल्कुल भी कोई भी एंजाइम की टैबलेट या एंजाइम की दवा लिक्विड नहीं लेना चाहिए। पहले आप अपने डॉक्टर से सलाह लें, पहले आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, उसके बाद ही Unienzyme Liquid का इस्तेमाल करें। दोस्तों अब आइए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं Unienzyme Liquid लेने पर इसका क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। दोस्तों Unienzyme Liquid लेने पर स्टूल का डार्क हो जाना, स्टूल का हार्ड होना, पेट में दर्द होना, डायरिया होना, लूज मोशन होना, गले का सूखना, बार-बार प्यास लगना या गले में दर्द होना, एलर्जी होना या एलर्जिक रिएक्शन जैसी समस्या होना या खुजली होना, स्किन में खुजली जैसी समस्या होना, पेट में जलन होना, बर्निंग सेंसेशन होना, कब्ज़ होना, कॉन्स्टिपेशन जैसी प्रॉब्लम होना या उल्टी जैसा लगना, मतली लगने जैसी समस्या हो सकती है।
दोस्तों ज़रूरी नहीं है कि ये सारे साइड इफ़ेक्ट आपको हो, हो सकता है इनमें से कोई साइड इफ़ेक्ट या कोई एक साइड इफ़ेक्ट आपको हो या कोई भी साइड इफ़ेक्ट ना हो। अलग-अलग व्यक्तियों को अलग-अलग तरह का साइड इफ़ेक्ट हो सकता है, इसलिए अगर आपको कुछ अलग तरह का साइड इफ़ेक्ट दिखे तो तुरंत यूनी एंजाइम लिक्विड लेना बंद कर दें और अपने डॉक्टर के पास जाएं। तो दोस्तों ये तो था यूनी एंजाइम लिक्विड के बारे में जानकारी। अगर आपको मेरी यह जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ Video को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो मिलते हैं अगले Video में, तब तक के लिए जय हिंद।